मित्रों, जैसा कि आप जानते हैं कि सलमान खान की एक पिक्चर आने वाली है जिसका नाम है किसी का भाई किसी की जान। आई थिंक इस पिक्चर के टाइटल को बहुत ही ज़्यादा सीरियसली ले लिया है swara bhaskar ने, क्योंकि swara bhaskar जिसे अपना भाई बोला करती थी अब उससे ही अपनी जान बना लिया है। और ये जान जो है ये Samajwadi Party का कोई लुखा सा नेता है और इसका नाम है फहाद। मजे की बात यह है कि इस फहाद को ये भाई बोला करती थी, लेकिन swara bhaskar तो वैसे देखा जाए तो नाम से हिंदू है, लेकिन वो स्त्री है, लिबरल है, वामपंथी है और हाँ सबसे बड़ी बात वो एक वोकपंथी के शिकार है जो कि वीरे द वेडिंग में अपनी उंगली से चरम सुख की प्राप्ति करा करती थी। खैर अब उन्हें उंगली की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि उनके भाई यानी कि फहाद, जिन्हें कि वो भैया बोला करती थी, अब दिन में भैया और रात में सैया वाला खेल खेलेगी swara bhaskar. किस तरह का एग्जाम्पल ये लोग सेट कर रहे हैं आपको समझ में आ जाना चाहिए। जिसे ये भाई बोला करती थी और ये फहाद भी बोलता था स्वरा को कि ठीक है तुमने अपने भाई की हौसला अफजाई करी है, भाई की शादी में ज़रूर आना, लेकिन जनता को क्या पता था ये दोनों भाई बहन भाई बहन खेलने वाले। कहने का मतलब कि दो हफ्ते पहले तक जो लोग थे भाई और बहन के रिश्ते में, सडनली अब वो हस्बैंड एंड वाइफ बन चुके हैं। मतलब किस तरह का एक नैरेटिव या फिर किस तरह का ट्रेंड ये लोग सेट कर रहे हैं समाज के लिए, कोई आश्चर्य की बात नहीं है। इस तरह की चीज़ें होती हैं, फिर फ्रिज या सूटकेस लोड हो जाता है। कहने का मतलब है कि अनएथिकल चीज़ें जिसे भाई बोलते हैं फिर उसी से शादी कर लेते हैं, मतलब इस तरह की मेंटेलिटी को ये कैसे ये लोग प्रमोट कर रहे हैं। फिर इसे कई लोग जस्टिफाई भी कर देंगे कि भैया उनकी लाइफ, एंड फिर कुछ ऐसे बुद्धिजीवी लोग भी आएंगे कि जो इस तरह की चीज़ों को, इस तरह की हरकतों को सपोर्ट करेंगे, जस्टिफाई करेंगे। जो लोग ऐसी हरकतों को जस्टिफाई करेंगे, क्या वो लोग अपने घर में भाई बहन की शादी करवा देंगे? अगर करवा देंगे तो प्लीज़ अपना नाम बोल्ड एंड कैपिटल लेटर में लिख दीजिएगा, सो दैट मैं आपका नाम सेव कर लूँ और कल को जब आपके यहाँ शादी हो तो प्लीज़ हमें इन्विटेशन कार्ड भी भेज दीजिएगा। खैर आप comment करके बताइएगा जिस तरह से स्वरा ने और फहाद ने एकदम से वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, हालात बदल दिए, रिश्ते बदल दिए और रिश्तों के पैमाने बदल दिए। हमारा देश जहां पर कि भाई और बहन का रिश्ता काफ़ी पवित्र माना जाता है, इस भाई और बहन के रिश्ते की जो धज्जियां उड़ा करके रखी हैं स्वरा ने और फहाद ने, इसके बारे में आपकी क्या टिप्पणी है comment करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको भी एक लाइक मार दीजिएगा और करिएगा चैनल को Subscribe. इसी तरह के ब्लंट एंड सीधी बात नो बकवास वाले ओपिनियन आपको इस चैनल पर अक्सर मिलते रहेंगे। एनीवे comment करके ज़रूर बताइएगा कि क्या स्वरा ने सही किया या गलत किया। क्या ये स्वरा किसी भी तरह से हमारी जो सनातन संस्कृति और जो हमारा भारत देश है इसकी जो तहजीब है, जिसे ये लोग अक्सर गंगा जमनी तहजीब कहते फिरते हैं, भाई मतलब दिल से भाई मानने वाली बात होती है, भाई को सैयां बनाना भाई साहब ये तो कहीं से कहीं तक इंडियन सभ्यता की निशानी नहीं है। तो स्वरा कौन से इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही हैं ये तो स्वरा ही बेहतर जान सकती हैं। एनीवे comment करें आपके ओपिनियन। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.